नमस्कार, राम राम, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं अपच के बारे में। अपच मीन अजीर्ण, मंद अग्नि या indigestion. बड़े सारे लोगों को जो है indigestion रहता है, खाना आसानी से नहीं पचता है, अफारा रहता है, खाने में इंटरेस्ट नहीं होता है। तो उसको दूर करने के लिए आयुर्वेद में बड़े सारे नुस्खे हैं, लेकिन मैं सिंपली आपको आज जो बताने वाला हूँ, मूली से कैसे इसका उपचार हो सकता है। तो मूली में बहुत सारे मिनरल होते हैं। अगर आप मूली का सेवन लगातार करते हैं तो पेट की बड़ी सारी बीमारियां जो हैं वो दूर हो जाती हैं। तो सबसे पहले आपको बताएं कि खाने से एक या आधा घंटा पहले मूली, एक साफ मूली लेके उसमें आपने लगाना है सेंधा नमक, और उस मूली का अगर आप सेवन करते हैं तो अपच की प्रॉब्लम कुछ ही दिनों में ठीक होना शुरू हो जाती है। उसके बाद अगर दूसरा आपको बताएं तो मूली, एक साफ मूली लेके उसको आपने नीचे से काट लेना है। ये देखिए, ऊपर से इसको काटना नहीं है, नीचे से इसको इसको काट लेना है और इस पर आपने लगाना है सेंधा नमक, काला नमक और नक्सोदर। नक्सोदर अमोनियम क्लोराइड को बोलते हैं, ये भी एक सॉल्ट है। इन तीनों का पाउडर आपने अच्छी तरह इस पर लगाना है और इस मूली को एक धागा बांध के एक ऊंची जगह पे लटका देना है और नीचे आपने रख देना है एक बर्तन जिसमें इस मूली का रस गिरता रहेगा और उस रस को इकट्ठा कर लेना है और उस रस में नींबू का रस थोड़ा सा मिला के अगर आप लेते हैं तो अपच की प्रॉब्लम एकदम एकदम ख़त्म हो जाती है और आपको बड़ी ज़्यादा भूख लगना शुरू हो जाएगी और खाना भी पचना शुरू हो जाएगा। अगर अगर अपच के साथ, indigestion के साथ अफारा भी रहता है पेट में, तो इस मूली के रस में आप अगर थोड़ी सी अजवाइन का पाउडर, अजवाइन का पाउडर डाल के, नींबू डाल के इसका सेवन करते हैं तो वो अफारा भी ठीक हो जाता है। मूली के पत्ते जो हैं, मूली के पत्तों का सलाद भी अगर लिया जाए तो वो भी अपच को दूर करते हैं। मूली के पत्तों को साफ करके उनको छोटा छोटा काट के उसमें सेंधा नमक, अजवाइन, नींबू और थोड़ा सा अदरक का रस डाल के अगर सेवन करते हैं तो अपच की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है। आगे हम आपको बताएं कि मूली के रस में आपने सम मात्रा में मिलाना है पुदीने का रस। मीन एक चम्मच अगर मूली का रस है उसमें एक चम्मच पुदीने का रस डालें और उसमें थोड़ा सा काला नमक, सेंधा नमक, सफ़ेद जीरा और थोड़ी सी हींग डालें और उसमें एक दो बूंद नींबू डाल के अगर उसका आप सेवन करते हैं तो आपका जो अपच का प्रॉब्लम है, रोग है, indigestion जो है वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन इनका सेवन जो है आपने खाने से पहले करना है। इन सभी जो आपको मूली के अब हमने उपाय बताए हैं या मूली के रस के, ये सभी आपने खाने से तकरीबन एक या आधा घंटा पहले करने हैं। आपको इतना भूख लगना शुरू हो जाएगी और अफारा, अपच, indigestion, अजीर्ण, ये सभी प्रॉब्लमें जो हैं ये ख़त्म हो जाएंगी। आज के लिए इतना ही। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत।